कि हलो फ्रेंड्स एक वाप फिर से स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में और दोस्तों एक वाप फिर से आप लोगे साथ एक प्रियर्जमेंट के कोश्चन या जिसे कते पारजंबल का जो है कोश्चन से करने वाला हूं और यह कोश्चन आपका प्रिवेस मे में पूछा गिया कोश्चन था और थोड़े ट्रेकी हैं देखने में काफी असान लगेंगे लेकिन आप कभी कई बार आप इसमें ऐसे असान कोश्चन में उलज भी जाते तो आप इसे जिहान से देखिए कि कैसे इसे सॉल्व करेंगे और मैं इसका ट्रेक भी बताऊंगा इस ट्रिक के मदल से आप इसको चुछ करता है इसके पहले बार दो वीडियो में बनाकर अपलोड कर चुक हूँ जिसमें की आपको ट्रिक बताए ताब मैं फिर्ट एक बार रिपिट करता हूँ पहला चीज आपको नाउन ढूटना होगा दूसरा चीज़ आपको प्रोनाउन धुनना होगा ठीक है प्रोनाउन फिर्स चीज़ नाउन से थर्ड फॉर फाइब यह जो है मिरिल पार्ट है जिसका मिरिल पार्ट में आपको मैं बताया था कि सब्सक्राइब अब यह में प्रोड़ कर गदस्ता होते हैं अगर आपने अगर आफर अगर आपको मिल गए देन वी पार्ट के बाद आप इस सब्सक्राइब पूछा तो देखें यह जो था पूछा कि तो पूछा कि गया तो कुर्शन इसमें एक चीज क्या था थोड़े सी चीज़ो आपको अगर इंग्लिस पर के समझे में यह आता है तो आपको यह त्रिक काम करेंगे अगर आपको समझ में आती है ता आपको ट्रीक की जरुदत नहीं आप बिश्कली भी बना सकते हो ओके तो यहां पर कूरिंट को इट से तो कभी नाउन होगा शुरू नहीं ठीक है वुटान तो नाउन हो सकता है लेकिन वुटान के बाद संटेंज अगर आप पर ही है कि वुटान सेंडविच्ट बेटिविन टू मोस्ट फैबूलर पॉपुलरस नेशन ऑन अट सरफर सफर्स पॉदियर सिंज अब इसके पहले कुछ जिक्र हुआ होगा तब ही तो बोला गया कि भुटान जो है सेंडविचेज हो चुका सेंडविच्ट हो चुका है दो देशों के बीच में वो पिस्कर रहा गया है दो मोस्ट पॉपॉलरस नेशन के बीच में ऑन अर्थ सफर पॉर देर सिंस ठीक उनके जो भी जो भी किये हैं ठीक है जो दो पॉपॉलरस नेशन है जिनके वज़स जिनके दुस्ट परिणामों से बुटान इसके बीच में पीसके रहा गया तो इसके पहले कुछ बात हुई होगी तब ही तो यह तो आपका काउस हो गया कारण हो लेकिन वह क्या कारण था यह तो पहले की बात यहां पर की जाए तो सो फार आपका एक कहीं न कहीं मिडिल पार्ट का हिंसा हो जो कि 3rd, 4, 5th में कहीं पर आ सकता है तो यह भी नहीं होगा ठीक तो संटेंस यह भी नहीं यह भी नहीं का इलिमिनेट हो गया अब बचा आपके पास तिन और बचे हैं ठीक तो ग्लेस खुझना है नेस्ट पढ़ते हैं संटेंस की ग्लेसिर आप बिगिनिंग टुमेल्ट फ्लाइस फ्लर्ट एंड हेवी रेंस एंड इवेंड ड्राफ्ट और कॉमन एंड टेंप्रेचर और क्लैंबिंग तो यह देखे कहीं यह फिर से आपको किसी चीज का रिजन बता रहा है जिसके बज़े से घट रहा है ठीक है कोई चीज हुआ कोई घटना गटी उसके मिनस की जो कुछ ऐसा घटना गटना उसके बाद की रहना हुता है जो रेजल्ट होता है यहां पर तो यहां पर करने का मतर्फ ग्लेसिर जो मेल्ट अना सुरू हो गया है ब्लड़ प्लॉड का सुखार वगया है कॉमन ऊपर बढ़ते जा रहा है कुछ तो होगा सिसके पहले कुछ तो रिज़न होगा तब यह चीज आया है पाइन कर बिटने इस पोफ्टर इता इंडपेडिन और ये नामन यहां होगा ठीक यह आपका पहला पांकर गटी जहां पाँटेंच सुरूव होगा है ठीक है डी हो गिए फिर्स्ट पार्ट अब यह आपका इंडिपेंडेंडेंडन वर्ड व गया जिसको कह थे नाउन इसके बाद आपका आना चाहिए प्रॉणाउन ठीक है आपका क्या अना चाहिए अब में गिटा देता हूं सभी को इरेज कर पावर मिंस्की जो कारवन होते है वह 70 परसंट क्या होते हैं लगबग आपको यहां पर होते हैं जो मॉन्टेन के आसपास की जंगल वाला इधाका हता है वह क्या होता है कि कारवन को सोकता है ठीक तो भूटान जो है भुटान वहां की बात की गई है कि सबसे ज्यादा वहां पर हर्याली सबसे ज्यादव है तो ठीक है अब यहां पर फिक वर्ड अब यहां पर माली के संटेंस ना भी समझ महयinda प्रावन सिन्स मेंनग इस और रच आपको वहां गया 70% पर्स्ट को पाबंड आल्मोस्ट इंटाइली बाइ मॉन्टेन स्ट्रीम ठीक यहां तक तो यह भी समझ में आगया अब है कि अगर आपको नाउन मिला तो प्रोनौन क्या होगा तो आपका तो प्रोनौन इट से सुरू होगा क्यों क्यों क्योंकि इट इस ओनली दे इस कंट्री कि इस ओनली कंट्री यहां से आपका सेटन पाट हो गया आपका यह वी हो गया अब आते हैं कि इस ओनली कंट्री इन दो वोल्ड डाट इस कारवन निगेटिव जो है यह क्या कर रहा है कि ऑक सिजन तो बहुत जाद है तो यहां पर चीज़ है कि प्रोडूस कर रहा है लेकिन जो कावन की चीज़ कहते हैं वह कम हो रही है तो यह चीज़ है यहां पर कंट्री है जहां पर की मॉन्टेन स्ट्रीम था जिसके वाज़े से तो वहां पर कारुण सिंग्स की बात की गई थी कि कारवन जो है कम खपत हो रहा है कम वहां पर पर पॉद्ध जो है वहां पर इन्वार्मेंट है उसका पर पर कम सोख रहें जो की वह ज्यादा प्रिदूस करें ऑक्सिजन ठीक यहां तो तो हो गया अब देखेगा तो यहां आप चीज समझ में आ गया होगा आपको चलो डी और फर्स्ट पार्ट का हिंसा पर मिटा आते था कि आप लोगों को चीज समझ में यहां पर डी था और यह था सेगन पार अब चलो यह अगर बात कारवन की की गई है तो सो फार हलाकि सो गुड अब बात होगे कि चलो ठीक ह लेकिन यह उच्छा की कार्मन प्रोड्यूस करता होगा हलाकि यह यह चीज अच्छा है बटं स्कत्राविदें कि टूपली और तो सब्सक्राव होगा वो क्या तो पहला कुछ ही जो गाना two things में थे फरस्ट होगा या one कुछ होगा तो इस तो इस देखा तो देखिए तो संट्रल पार्ट हो गया ठीक है संट्रल पार्ट हो गया तो DR तो यहां पी आगया अब इसके बाद क्या हो गया two things में से 1 part होगा जो कि दूसरा और भी तो कुछ होने वाला है कि इससे एक और तो आपका जो है कि औक तो बढ़िया हो रहा था एक तो इससे चीज का हिसी चीज इस में और क्या खुल मलू और चीजर लेकर के ओर ररेंस्ट मिर्ट क्या हो रहें तुर फ्लैस ख्लिट फ्लाइस ता कलंने आंने श्रू हो गए हैश इसकी होती काफी भाँ बरत फुन हो रही है and event draft common शुकार आहां बात हो गया common सी बात हो गई है और temperature are climbing और temperature देवर दे आप खुद फिल करते होगे कि बरता जा रहा है तो यह सेकंड रिजन था यहां पर जो टू रिजन की यहां पर बात की गई थी यह वाला में two reason में से first reason यहां पर यह हुआ और second reason यह हुआ ठीक second second reason यह हो गया तो f का जो है f के बाद कौन होगा e होगा ठीक d a c f e 5 तो मिल गया अब जो finally यहां पर होगा वो क्या होगा यहां पर e होगा और फैनली जो होगा भुटान सैंडविच between two most populous nation on the earth suffer for their sins और इससे भुटान को क्या हो रहा है वो दो देश जो populous नेशन जो राष्ट है उस दो देश के बीच में उसके दुस्परिनामों के बीच में पिसकर रह गया है तो भुटान से कहानी शुरू हो आता है कि बुटान एक पोस्टर चाइल्ड ग्रिन लिविंग था और यहां पर बुटान की सिती ऐसी हो गई तो गाइस कैसे लगी व dac feb dac feb अब इसी चीज को question में आते हैं लिखते हैं d a c f e b है ना 1 2 3 4 5 और 6 लिख लिया ताकि question solve करने में असानी होगा चलिए अब आते हैं first question पे which of the following should be the first sentence first sentence of the given paragraph अब यहां पर मैंने arrange कर लिया तो मुझे आसानी होगा क्या arrange करने first sentence मुझे दीख रहा है d होगा ठीक next question which of the next question which of the following should be the third sentence third sentence of the given paragraph third sentence क्या होगा यहां पर दीख रहा है c तो c को टिक कर लेंगे हमनों अभी third question पर आते हैं which of the following should be the last sentence of the given paragraph last sentence हमें दीख रहा है यहां पर यहां पर मैंने b को टिक कर लिया ठीक next question which of the following should be fourth है यहां पर मैं मिटा देता हूँ था कि clear दीखें आपको four sentence for of the given paragraph four sentence मुझे दीख रहा था f यहां पर ठीक f दीख रहा था तो इसमें ठीक कर लिया और इस question का last जो है question इस वीडियो का last question which of the following should be second sentence of the given paragraph तो second paragraph आपको देख रहा है यहां पर और आपने ठीक कर लिया तो देखिए एक वर मैंने arrange कर लिया तो अराम से पांच का पांच question within 30 seconds में within 30 seconds में यह पॉसिबल तो देखिए अगर इंग्लिस की मैं बात करूं तो सबसे आसान और सबसे आर्सी जो होता है आर्सी कहीं काफी लेंदी होता है आपको कम से कम उसमें पढ़ ले मिनिमम आपको अछो एक मिनट्स आठ मिनट्स दॉन कशकर अघर आपकी रृटिंग केपवलिटी ब Park अ Bossed अगर कर आपकड़ कि लेकिन आप यहां सबसे बेंटर कर लो उसको कर लो कर लो कर लो बस आट सीं से आप क्या करूं वहां से पाल home गोन जितना बन सके किरो लेकिन चैनल्हाप कर सकते हो कि आरत्री कर सकते हैं आपका सभी कुछ 1 फिर्लक्स पान्च यहां परजय क्या सकते कि यहां पर प्रेश सोब्सक्राइंट जातीमियों सबस्क्राइब और बागी का आप आएगा आर्टी में ठीक वहां से आप कर सकते हैं तो कई वीडियो चलेगी तो लाइक जरूर कर दिएगा और आए होप कि आपको वीडियो अच्छी जरूर लगेगी और साथ इसाथ आप में टेली करें पर फॉलो कर से तुछ यहाँ पर आ आपको यहां से नहीं मिले तो थैंक्यू वेरी मुच्छ